हेलो फ्रेंड, आपका स्वागत है NOWLEDGE PARK YouTube channel पे। मैं आशा करता हूं कि आप स्वस्थ होंगे, आपका परिवार स्वस्थ होगा और अपनी पढ़ाई को आप जारी रख रहे होंगे। ठीक है फ्रेंड, तो फ्रेंड आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ 40 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फिजिक्स के, जो प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे जा चुके हैं और ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होगा आपके आने वाले एग्जाम के लिए। ठीक है फ्रेंड, और ख़ास करके JUNIOR SUPER TET के लिए। तो फ्रेंड चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो हम। पहला क्वेश्चन है friend, an iron needle float on mercury but get drowned in water, this is because. Friend सोन, जो एक लोहे की सुई है वो मरकरी पर तैरती है लेकिन पानी में डूब जाती है। फ्रेंड ऐसा क्यों होता है? तो फ्रेंड ऐसा होता है कि डेंसिटी की वजह से। ठीक है, आयरन की जो डेंसिटी होती है वो मरकरी से कम होती है बट पानी से ज़्यादा होती है, इसलिए जो लोहा होता है फ्रेंड वो पानी, मरकरी पे तैरता रहता है लेकिन पानी में डूब जाता है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट हो जाएगा यहाँ पर। अगला क्वेश्चन है, the radiation pyrometer is based on. ठीक है फ्रेंड, यहाँ पर रेडिएशन पायरोमीटर किस पे बेस्ड होता है फ्रेंड, ये आपको बताना है। तो फ्रेंड ये होता है हमारा स्टेफेंस लॉ पे। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट होगा। कोई भी रेडिएटिंग बॉडी है जो अपने अंदर से रेडिएशन इमिट कर रही है फ्रेंड, तो इसका जो वैल्यू होता है रेडिएशन का वो होता है आर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू उसके टेम्परेचर के 4 जो पावर होता है उसके बराबर होता है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी हमारा फ्रेंड करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, the temperature at above which vapour of the substance can not be liquefied no matter how much pressure is applied is known as. वह तापमान जिसके बराबर या अधिक पर जो पदार्थ के वाष्प को द्रव में नहीं बदला जा सकता चाहे कितना भी प्रेशर अप्लाई कर दिया जाए। तो फ्रेंड उस टेम्परेचर को हम बोलते हैं क्रिटिकल टेम्परेचर। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट होगा, क्रांतिक ताप। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, snow is better insulator than ice because. इसमें से बताना है हिम बर्फ की तुलना में बेहतर ऊष्मारोधी होता है फ्रेंड। तो फ्रेंड ये इसलिए होता है, snow has air filter, air filled in its pore which is bad conductor of heat. ठीक है फ्रेंड, जो स्नो होती है उसमें क्या होता है, टीनी पोर्सेस होते हैं जिसके अंदर हवा भरी होती है फ्रेंड, और हवा एक बैड कंडक्टर ऑफ हीट है। ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। जो तो हिम हवाएं जो होती हैं छिद्र में भरी होती हैं जो उष्मा की कुचालक होती हैं, इसलिए friend snow is better insulator than ice होता है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, an instrument which is used to taking photographs of sun in light of an wavelength only is known as. वह यंत्र जिसका प्रयोग सूर्य की किरणें केवल एक ही तरंग दैर्ध्य के प्रकाश में लेने के लिए की जाती है वह कहलाता है। तो फ्रेंड ये कहलाता है हमारा स्पेक्ट्रोहेलियोग्राफ। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, the splitting of spectrum line into several component by the application of magnetic field is called. एक चुंबकीय क्षेत्र लगाए जाने के बाद स्पेक्ट्रम रेखा के कई घटकों में विभाजित हो जाने को हम फ्रेंड किस प्रभाव के द्वारा बताते हैं फ्रेंड? तो ये हम बताते हैं option number D, Zeeman effect के द्वारा। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट होगा। अगर यहाँ पर फ्रेंड जो मैग्नेटिक फील्ड है, अगर यहाँ पर मैं बात करूँ इलेक्ट्रिक फील्ड की, तो ये जो इफेक्ट होगा वो होगा स्टार्क इफेक्ट। ठीक है, अगर मैंने बताया कि अगर यहाँ पर, अ, जो होगा मैग्नेटिक फील्ड होगा तो ऑप्शन हमारा क्या होगा, जीमन इफेक्ट। अगर यहाँ मैग्नेटिक फील्ड की जगह इलेक्ट्रिक फील्ड हो जाएगा तो हमारा ऑप्शन जो बदल जाएगा वो हो जाएगा स्टार्क इफेक्ट। अगला क्वेश्चन है, Raman effect is related to of light. इसमें से बताना है रमन प्रभाव का प्रकाश के किस, अ, प-, चीज से संबंधित है। तो फ्रेंड ये हमारा है स्कैटरिंग ऑफ लाइट। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट होगा। ठीक है, जो रमन इफेक्ट है वो स्कैटरिंग ऑफ लाइट से संबंधित है हमारा। अगला क्वेश्चन है, which of the following has the maximum wavelength. इनमें से किसका तरंगदैर्ध्य मैक्सिमम है फ्रेंड, ये बताना हमें कि किसका प-, तरंगदैर्ध्य जो है मैक्सिमम है। तो फ्रेंड हमारे ये जो रेडियो तरंगे हैं इनका जो वेवलेंथ है वो मैक्सिमम है। अगला क्वेश्चन है, the resistance of an ideal ammeter is dash whereas that of an ideal voltmeter. एक आदर्श अमीटर की प्रतिरोधकता बतानी है जबकि एक आदर्श वोल्टमीटर के लिए यह होता है। ये फ्रेंड हमें बताना है। तो फ्रेंड इसका ऑप्शन हो जाएगा हमारा ए। ठीक है, एक आदर्श अमीटर की प्रतिरोधकता जो होती है शून्य होती है, जबकि एक आदर्श वोल्टमीटर का जो होता है फ्रेंड वो होता है अनंत होता है। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट हो जाएगा। Which of the following is the first man made element. इनमें से बताना है कौन सा पहला जो मानव तत्व निर्मित तत्व है फ्रेंड। तो फ्रेंड हमारा ये है पोलोनियम। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ozone layer which prevent biosphere from UV rays radiation it present in which layer. इनमें से बताना है फ्रेंड ओजोन जो परत है वो किस लेयर में पाई जाती है। तो फ्रेंड ये पाई जाती है हमारी समताप मंडल में, और ये प्रिवेंट करती है मैं फ्रेंड हार्मफुल अल्ट्रावायलेट रेज से। ठीक है, जो समताप मंडल होता है फ्रेंड उसी में हमारा ओजोन लेयर होता है, और ओजोन की जो मोटाई फ्रेंड किसमें मापते हैं हम, डॉब्सन में मापते हैं। अगला क्वेश्चन है, the conductivity of semiconductor at zero kelvin is. इसमें से बताना है जीरो केल्विन पे जो अर्धचालकों की चालकता फ्रेंड होती है वो कितनी होती है। तो फ्रेंड ये होती है हमारी शून्य।
ठीक है, जीरो डिग्री केल्विन पे हमारा अर्धचालक की जो चालकता होती है फ्रेंड वो शून्य होती है। ठीक है, और बात की जाए फ्रेंड सेमीकंडक्टर की, तो जब हम इसमें टेम्परेचर इंक्रीज करते हैं, ठीक है, अगर टेम्परेचर हम बढ़ाते हैं सेमीकंडक्टर की, तो इसकी कंडक्टिविटी क्या हो जाती है फ्रेंड, वो भी इंक्रीज होती है। बट अगर हम बात करें मेटल्स की, तो इसमें क्या होगा, सेम उल्टा हो जाता है। ठीक है, मेटल्स में अगर हम, अ, टेम्परेचर इंक्रीज करेंगे तो उनकी कंडक्टिविटी क्या हो जाती है, मतलब डिक्रीज हो जाती है उसकी, क्योंकि वहाँ पर रेजिस्टेंस इंक्रीज हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, asteroid are found between the orbits of. इसमें से बताना है क्षुद्र जो ग्रह है फ्रेंड किसके किसके बीच में पाए जाते हैं। तो फ्रेंड्स ये पाए जाते हैं मार्स और जुपिटर के बीच में जो एक बेल्ट है उसे हम बोलते हैं एस्टेरॉयड बेल्ट। ठीक है, तो ये मार्स और जुपिटर के बीच में एस्टेरॉयड के बेल्ट पाए जाते हैं। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, which of the following is an example of contact force. इसमें से बताना है फ्रेंड संपर्क बल का उदाहरण कौन सा होता है। तो फ्रेंड फोर्स दो टाइप के होते हैं, एक होता है कॉन्टैक्ट फोर्स और एक होता है non contact force. Contact force वो फोर्स होते हैं जो दो ऑब्जेक्ट के बीच में मतलब उनका टच होता है। ठीक है, इसमें से तो फ्रिक्शन जो होगा फ्रेंड वो एक कॉन्टैक्ट फोर्स है। बाकी जो प्रबल नाभिकीय बल है, चुंबकीय बल है और गुरुत्वाकर्षण बल है, ये कॉन्टैक्ट फोर्स का एग्जाम्पल नहीं है, ये नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स का एग्जाम्पल है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट होगा। फ्रिक्शन जो होता है फ्रेंड वो रिलेटिव जो हमारी वेलोसिटी होती है उसका अपोज करता है। ठीक है, रिलेटिव मोशन का अपोज करता है फ्रिक्शन, और फ्रिक्शन की वजह से ही जो फ्रेंड एफिशिएंसी जो होती है किसी भी मोटर की वो क्या होती है, कम हो जाती है घर्षण की वजह से। अगला क्वेश्चन है, which of the following graph denote retardation. इसमें से फ्रेंड बताना है रिटार्डेशन क्या होता है, कौन सा ग्राफ रिटार्डेशन शो कर रहा है। तो पहले जान लेते हैं रिटार्डेशन होता क्या है। तो फ्रेंड नेगेटिव एक्सेलरेशन को ही हम रिटार्डेशन बोलते हैं। ठीक है, मतलब कोई भी ऑब्जेक्ट जैसे, अ, six kilometre per hour metre per second के हिसाब से जा रहा था, पर सेकेंड स्क्वायर के हिसाब से जा रहा था फ्रेंड, अगर उसकी स्पीड जो है एक्सेलरेशन कम हो जा रहा है, थ्री मीटर पर सेकेंड स्क्वायर हो जा रहा है, तो ये इसका मतलब होएगा मतलब कि वो ब्रेक अप्लाई कर रहा है, मतलब रिटार्डेशन यहाँ पर हो रहा है, मतलब टाइम के रिस्पेक्ट में उसकी जो एक्सेलरेशन हो वो घट रही है। तो ऑप्शन नंबर सी जो हमारा फ्रेंड होगा वो करेक्ट होगा, ये रिटार्डेशन को शो कर रहा है। रिटार्डेशन का मतलब होता है नेगेटिव एक्सेलरेशन। एक्सेलरेशन की यूनिट क्या होती है फ्रेंड, मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर होती है। ये रिटार्डेशन की भी होगी और एक्सेलरेशन की भी होगी। अगला क्वेश्चन है, which of the following statement is true. इनमें से बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट हमारा सत्य है फ्रेंड। ठीक है, तो इसमें से पहला जो ऑप्शन हमारा है, rolling friction is smaller than sliding friction, rolling friction is greater than sliding friction, rolling friction is equal to sliding friction, none of the above statement is true. तो फ्रेंड यहाँ पर जो रोलिंग फ्रिक्शन होता है वो rolling friction is smaller than sliding friction होता है फ्रेंड। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है unit of measure of sound is. Friend हम साउंड को किस यूनिट में मेजर करते हैं? तो फ्रेंड ये करते हैं हम डेसिबल में, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट होगा। लाउडनेस को भी हम फ्रेंड किसमें मेजर करते हैं? डेसिबल में ही हम मेजर करते हैं। अगला क्वेश्चन है the scientist who discover the phenomena of radioactivity. इसमें से बताना है फ्रेंड रेडियोधर्मिता की घटना की खोज करने वाले वैज्ञानिक का नाम क्या है? तो फ्रेंड ये हमारा है हेनरी बेकरेल, ठीक है। अगर बात की जाए रेडियोधर्मिता की यूनिट की तो फ्रेंड ये होती है क्यूरी, ठीक है। जो भी रेडियो एक्टिव एलिमेंट होते हैं वो अपने अंदर से अल्फा, बीटा और गामा किरणों का उत्सर्जन करते हैं फ्रेंड, ठीक है। और इसमें सबसे ज़्यादा पेनिट्रेटिंग पावर जो होती है फ्रेंड वो होती है गामा की, उसके बाद बीटा की होती है, उसके बाद अल्फा की होती है। अल्फा हमारा पॉजिटिव चार्ज होता है, बीटा नेगेटिव चार्ज होता है और गामा पे कोई चार्ज नहीं होता है फ्रेंड, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट हो जाएगा। हेनरी बेकरेल ने ही रेडियो एक्टिविटी फिनोमिना की खोज की थी, तो ऑप्शन नंबर डी हमारा फ्रेंड यहाँ पर करेक्ट होगा ये। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, which of the following has least ionization power. इसमें से फ्रेंड बताना है कि लीस्ट आयनाइजेशन पावर किसके अंदर है। तो फ्रेंड गामा किरणों का जो आयनाइजेशन पावर होता है वो सबसे कम होता है। आयनाइजेशन का मतलब क्या होता है फ्रेंड, किसी भी एटम से एक इलेक्ट्रॉन को निकालना को ही हम क्या बोलते हैं, आयनाइजेशन पावर बोलते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट होगा, gamma has least ionization power. और सबसे ज़्यादा किसमें होगा फ्रेंड, अल्फा में होगा। अगला क्वेश्चन है, which of the following element is used as a control rod in the nuclear reactor. इनमें से बताना फ्रेंड परमाणु रिएक्टर में हम नियंत्रक जो छड़ होती है वो छड़ किस चीज़ की बनी होती है फ्रेंड? तो फ्रेंड ये होती है कैडमियम की बनी होती है, ठीक है। और ये कैडमियम क्या करता है फ्रेंड, न्यूट्रॉन का कंट्रोल करता है। न्यूट्रॉन का जो बम्बार्डमेंट होता है फ्रेंड उसको ये कंट्रोल करता है। अगर ये अनकंट्रोलेबल हो जाएगा तो फ्रेंड ये क्या हो जाएगा, एक्सप्लोज हो जाएगा, मतलब ये परमाणु बम बन जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट हो जाएगा ये। 81 क्वेश्चन है, which of the following properties doesn't change when electromagnetic wave pass from one medium to another. यहाँ फ्रेंड बताना है कि जब विद्युत चुम्बकीय तरंगे एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जब जाती हैं इनमें से कौन सा गुण चेंज नहीं होता है फ्रेंड, ये बताना है हमें। तो फ्रेंड जो हमारी फ्रिक्वेंसी होती है, फ्रिक्वेंसी होती है फ्रेंड वो चेंज नहीं होती है, बाकी स्पीड, वेवलेंथ ये सभी चीज़ें चेंज हो जाती हैं। तो ये आप याद रखिए कि फ्रिक्वेंसी हमारी चेंज नहीं होती है।
अगला क्वेश्चन है, which of the following electromagnetic wave is used in TV and radio broadcasting. इनमें से बताना है विद्युत चुम्बकीय तरंगों का क्या प्रयोग करते हैं फ्रेंड टीवी और रेडियो प्रसारण में। तो फ्रेंड ये हम करते हैं रेडियो वेव्स का। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट होगा, क्योंकि फ्रेंड रेडियो वेव्स की जो वेवलेंथ होती है वो ज़्यादा होती है, क्योंकि इनको बहुत दूर तक प्रोपिगेट करना होता है, ठीक है, इसलिए हम किसका यूज करते हैं, रेडियो वेव्स का यूज करते हैं टीवी और रेडियो के प्रसारण में। अगला क्वेश्चन है, which of the following instrument measure the speed of wind. इनमें से बताना है फ्रेंड वायु की गति मापने के लिए हम किस इंस्ट्रूमेंट का यूज करते हैं। तो फ्रेंड ये करते हैं हम एनिमीनोमीटर का, ठीक है, एनेमोमीटर का हम यूज करते हैं विंड की स्पीड मापने के लिए। और बात की जाए स्पीडोमीटर की, तो फ्रेंड स्पीड, अ, मापने के लिए हम स्पीडोमीटर का यूज करते हैं। और बोलोमीटर का प्रयोग करते हैं फ्रेंड हम इंफ्रारेड जो किरणें होती हैं उनके प्रेजेंस को पता करने के लिए, ठीक है। और बैरोमीटर का प्रयोग करते हैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर मापने के लिए। अगला क्वेश्चन है, the deepest layer of sun that can be observe directly is called. इनमें से बताना है सूर्य की सबसे गहरी परत जिसे हम प्रत्यक्ष रूप से देख सकते हैं फ्रेंड कहलाती है। तो फ्रेंड ये कहलाती है हमारी फोटोस्फीयर। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट होगा। फोटोस्फीयर जो होती है फ्रेंड सूर्य की सबसे गहरी परत होती है जिसे हम प्रत्यक्ष रूप से देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, sound is recorded in water with the help of. जल में हम जो ध्वनि रिकॉर्ड करते हैं फ्रेंड किसकी हेल्प से करते हैं? तो फ्रेंड यहाँ पर यूज करते हैं हम हाइग्रोमीटर का। ऑप्शन नंबर डी हमारा हाइड्रोफोन का यूज करते हैं, सॉरी हाइड्रोफोन का यूज करते हैं फ्रेंड हम साउंड को रिकॉर्ड करने के लिए वाटर में। और जो हाइग्रोमीटर होता है फ्रेंड वो हमारा ह्यूमिडिटी मापने के लिए होता है वो। अगला क्वेश्चन है, myopia is corrected using dash lens and hypermetropia is corrected. मतलब मायोपिया और हाइपरमेट्रोपिया जो होता है वो किस लेंस के द्वारा फ्रेंड करेक्ट होता है। तो पहले जानते हैं मायोपिया होता क्या है। तो फ्रेंड मायोपिया को हम बोलते हैं शॉर्ट साइडनेस और हाइपरमेट्रोपिया को बोलते हैं लॉन्ग साइडनेस। शॉर्ट साइडनेस में फ्रेंड दूर की चीज़ें हमें बिल्कुल क्लियर दिखाई देती हैं, नहीं दिखाई देती हैं, और नज़दीक की चीज़ें हमें बिल्कुल क्लियर दिखाई देती हैं। और जस्ट उल्टा होता है हमारा हाइपरमेट्रोपिया में। तो फ्रेंड यहाँ पर हम मायोपिया को करेक्ट करने के लिए हम फ्रेंड यूज करते हैं कॉनकेव लेंस का, और हाइपरमेट्रोपिया को कनेक्ट, अ, करेक्ट करने के लिए हम कॉन्वेक्स लेंस का यूज करते हैं। और फ्रेंड एक होता है प्रेस बायोपिया, जिनमें हमारे दोनों डिफेक्ट होते हैं, मतलब मायोपिया और हाइपरमेट्रोपिया होता है। तो फ्रेंड वहाँ पर हम यूज करते हैं बाईफोकल लेंस का यूज हम करते हैं। और एक और भी, अ, जो बीमारी होती है एस्टिग्मेटिज्म में, तो वहाँ पर क्या होता है फ्रेंड, अ, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल जो लाइनें होती हैं उसको इंसान क्या करता है मेजर, मतलब कि समझ नहीं पाता कि वो वर्टि-, अ, वर्टिकल है कि हॉरिजॉन्टल। उसमें हम यूज करते हैं सिलेंड्रिकल जो हमारे लेंसेज होती हैं उनका यूज करते हैं।
अगला क्वेश्चन है, the sound from piano और guitar can be distinguish on the basis of its. यहाँ बताना है फ्रेंड, पियानो तथा गिटार की ध्वनि को हम किस आधार पे अलग कर सकते हैं? तो फ्रेंड उनकी क्वालिटी के आधार पर। ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट होगा। पियानो तथा गिटार की ध्वनि को हम उनकी जो क्वालिटी है उसके आधार पर अलग हम कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, the resistance of metallic wire dash with the increase in temperature. यहाँ पर फ्रेंड बताना है तापमान में वृद्धि के साथ धातु का जो तार की प्रतिरोधकता है वो क्या होती है। तो फ्रेंड जब हम किसी मेटेलिक वायर को हीट देते हैं तो फ्रेंड इसमें जो इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट होता है वो फास्ट हो जाता है, ठीक है। इससे क्या होता है फ्रेंड, जो इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट फास्ट होने की वजह से इसका जो प्रतिरोधकता होता है वो मतलब, अ, रेजिस्टेंस क्या होता है फ्रेंड, वो इंक्रीज होता जाता है और कंडक्टिविटी क्या हो जाती है फ्रेंड, डिक्रीज हो जाती है, ठीक है, क्योंकि कोलिजन ऑफ इलेक्ट्रॉन बढ़ जाता है। आप याद रखिएगा कि जब टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो रेजिस्टेंस हमारा बढ़ता है और कंडक्टिविटी डिक्रीज होती है, बट सेमीकंडक्टर में जस्ट उल्टा होता है फ्रेंड। अगला क्वेश्चन है, which of the following device is used to measure the current in electric circuit. इसमें से बताना है फ्रेंड, उप-, निम्न उपकरणों में से किसकी विद-, किसका यूज हम सर्किट में धारा मापने के लिए यूज करते हैं। तो फ्रेंड यूज करते हैं हम अमीटर का। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट होगा। अमीटर का यूज हम फ्रेंड करते हैं धारा मापने के लिए। अगला क्वेश्चन है, fuse wire is generally made of dash and dash. Fuse wire जो होता है फ्रेंड एक टाइप का सेफ्टी वायर होता है जो हमारे इलेक्ट्रॉनिक अप्लायंसेस को बचाता है एक्सेस ऑफ करंट जब आता है, ठीक है। ये फ्रेंड क्या होता है, सर्किट ब्रेकर की तरह काम करता है, ठीक है। जैसे ही इसको हीट मतलब जब, आ, जब ज़्यादा करंट फ्लो होने लगता है तो फ्रेंड ये जो वायर होती है वो मेल्ट होकर के ब्रेक हो जाती है, ठीक है, और हमारे जो भी इलेक्ट्रॉनिक अप्लायंसेस होते हैं वो बच जाते हैं। तो फ्रेंड ये बताना है कि ये किस चीज़ का बना होता है फ्रेंड। और ये फ्यूज वायर जो होता है फ्रेंड एक टाइप का एलॉय होता है जो बना होता है लेड और टीन का, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट हो जाएगा। और इसकी जगह पर एक, आ, हम लोग यूज करते हैं फ्रेंड, अगर फ्यूज नहीं यूज करना है तो हम एम सी वी का यूज करते हैं। एम सी वी जो होता है फ्रेंड हीट रजिस्टर की तरह काम करता है, वो हीट सेंसर की तरह काम करता है और फुल फॉर्म होता है फ्रेंड उसका miniature circuit breaker. Horse power is the unit of, इसमें से बताना है फ्रेंड हॉर्स पावर किसकी यूनिट है, तो फ्रेंड ये हमारी है पावर की यूनिट, ठीक है। One horse power equal to होता है फ्रेंड सात सौ छियालीस वॉट, सेवन फोर्टी सिक्स वॉट के बराबर होता है वन हॉर्स पावर।
अगले क्वेश्चन पर आते हैं friend, light year is a unit of. इसमें से बताना है फ्रेंड लाइट ईयर किसकी यूनिट है फ्रेंड। ये कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है फ्रेंड। लाइट ईयर जो होती है फ्रेंड वो डिस्टेंस मापने की यूनिट है। One light year equal to होता है फ्रेंड 9.46 इंटू टेन के पावर 15 मीटर होता है फ्रेंड, ठीक है। 9.46 इंटू टेन के पावर 15 मीटर। अगर आपसे पूछा जाए ला-, दूरी मापने की सबसे बड़ी यूनिट कौन सी है, तो फ्रेंड वो होती है पारसेक होती है। अगला क्वेश्चन है, इसमें से बताना है कौन सा जो, अ, स्पेसशिप था वो चाँद पर सबसे पहले उतरा था, ठीक है। Was the first spaceship to land on moon. इनमें से बताना है फ्रेंड चाँद पर उतरने वाला पहला अंतरिक्ष यान इसमें से कौन था, तो फ्रेंड ये था Lunik second. Option number B हमारा करेक्ट होगा। लूनिक सेकंड जो था वो लैंड पर उतरने वाला पहला हमारा अंतरिक्ष यान था। अगला क्वेश्चन है the spherical shape of rain drop is due to. इनमें से बताना है फ्रेंड जो वर्षा की बूंदें होती है वो गोल ही क्यों होती हैं, स्फेरिकल होती हैं, हम बोल रहे हैं कि चौकोर क्यों नहीं होती हैं, ये कारण होता है फ्रेंड सरफेस टेंशन का, ठीक है। सरफेस टेंशन की वजह से जो वर्षा की बूंदें होती हैं वो गोल होती हैं। अगला क्वेश्चन है when the speed of car is doubled the pressure which has to be applied for the stopping it becomes the time. जब कार की जो, अ, गति है फ्रेंड हम दुगनी कर देते हैं तो लगाए जाने वाले बल को कितने गुना करना चाहिए, तो फ्रेंड ये करना चाहिए हमारा 4 गुना, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगर हमारी स्पीड u है तो हमारे पास जिस पर प्रेशर लगेगा वो p लगाना होगा, जब हमारी टू यू हो जाएगी तो यहाँ पर फ्रेंड उसको करना होगा हमारा फोर पी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है when speed of, same question है फ्रेंड। अगला क्वेश्चन है रॉकेट, अ, जो प्रणोदन है फ्रेंड वो किस पर आधारित होता है, तो फ्रेंड ये होता है कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम पर, ठीक है। जो हमारा रॉकेट किस प्रिंसिपल पर वर्क करता है, तो फ्रेंड ये करता है हमारा कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम पे, ठीक है। लीनियर मोमेंटम का फॉर्मूला जो होता है फ्रेंड पी इक्वल टू होता है एम इंटू वी। इसको इस तरीके से समझ सकते हैं फ्रेंड, जब हम किसी बंदूक से किसी, अ, बुलेट को जो फायर करते हैं फ्रेंड, तो बुलेट भी जो होता है वो बंदूक को पीछे की तरफ ढकेलता है। सपोज हमारे पास पीछे की तरफ जो मोमेंटम लग रहा है वो एम वन वी वन लग रहा है, तो ये फ्रेंड किसके बराबर होगा, ये बंदूक से निकली हुई गोली का वेट और बंदूक की गोली की स्पीड के गुणनफल के बराबर होगा, ठीक है। जितनी बंदूक पीछे उस, आ, अपोज करेगी उतना ही बराबर हमारा फ्रेंड जो होगा बंदूक की गोली के बराबर होगा उसका मोमेंटम। तो एम वन वी वन बराबर हो जाएगा हमारा एम टू वी टू। इसी को हम बोलते हैं कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम, और इसी प्रिंसिपल पर फ्रेंड हमारा रॉकेट भी हमारा काम करता है।
अगला क्वेश्चन है the temperature at which both Celsius and Fahrenheit scale is same. ये भी कई बार पूछा जा चुका है फ्रेंड, ठीक है। तो ये होता है हमारा माइनस चालीस डिग्री सेल्सियस पे, ठीक है। फॉर्मूला होता है फ्रेंड एफ बराबर nine C by five into plus thirty five, ठीक है। इसको सॉल्व करने के बाद हमें जो मतलब एफ और सी की जगह एक्स रख दीजिएगा और सॉल्व करेंगे तो फ्रेंड हमारे पास जो वैल्यू आएगी माइनस फोर्टी डिग्री सेल्सियस आ जाएगी, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, which of the following mode of heat transmission doesn't required any medium. इसमें से बताना है फ्रेंड ऊष्मा संचरण के लिए, इसमें से बताना है कि ऊष्मा संचरण के लिए किस प्रकार के माध्यम की आवश्यकता नहीं पड़ती है फ्रेंड, ठीक है। तो रेडिएशन में हम फ्रेंड किसी भी मीडियम की जरूरत नहीं पड़ती है। जो सूर्य से हमारे पास किरणें आती हैं फ्रेंड, क्योंकि ये वैक्यूम से ट्रेवल होकर के आती हैं, तो इसमें कोई भी मीडियम की रिक्वायरमेंट नहीं होती है फ्रेंड। तो रेडिएशन में जो होता है फ्रेंड किसी भी माध्यम की जरूरत नहीं पड़ती है। बाकी चालन और संवहन में फ्रेंड किसी न किसी मीडियम की जरूरत पड़ती है, ठीक है। चालन हमारा ठोसों में होता है और ये कन्वेक्शन जो होता है संवहन, ये किसके अंदर होता है फ्रेंड, वाटर के अंदर होता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट होगा। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, which of the following is known as the safety valve of nature. इसमें से बताना है सुरक्षा, जो पृथ्वी का जो सुरक्षा वाल्व है वो हम किसको बोलते हैं, तो फ्रेंड ये कहते हैं हम ज्वालामुखी को, ठीक है। जब भी पृथ्वी का तबीयत खराब होता है तो कहाँ से सही होता है फ्रेंड, ये हमारा ज्वालामुखी के द्वारा वो अपने आप को सही करता है, ठीक है। ये सुरक्षा वाल्व होता है हमारा, किसको कहते हैं फ्रेंड, प्रकृति का सुरक्षा वाल्व हमारा क्या है, ज्वालामुखी। अगले क्वेश्चन पर आता है, the echo of sound occurs due to. इसमें से बताना है फ्रेंड इको ऑफ साउंड किसके कारण होता है। तो पहले जानते हैं इको क्या होता है फ्रेंड। इको मतलब ये हमारा कोई सोर्स है, यहाँ पर कोई ऑब्स्टेकल है, यहाँ से सोर्स ने क्या कहते हैं साउंड प्रोड्यूस किया और वापस से जो साउंड सुनाई देती है फ्रेंड, इसे ही हम बोलते हैं इको। और ये मिनिमम डिस्टेंस होना चाहिए फ्रेंड 7.2 मीटर होना चाहिए इको जनरेशन के लिए, ठीक है। अगर इससे कम होगा डिस्टेंस तो फ्रेंड इको जनरेट हमारा नहीं होगा। और ये किस कारण होता है फ्रेंड, रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड की वजह से होता है। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट होगा फ्रेंड। यहाँ पर फ्रेंड 100 क्वेश्चन जो हमने 3 पार्ट में कंप्लीट किए हैं, मैंने इसका लिंक इसके वीडियो में दे दूंगा फ्रेंड। इसके पहले मैंने 2 पार्ट बना रखे हैं, आप उसको वॉच कर लीजिएगा फ्रेंड। और ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए। अगर आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फ्रेंड उसको भी सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.